प्रतिक्रिया देते हुए हरियाना के ग्रहमंत्री अनिलविज ने कहा कि सरकार अपने स्तर पर अप्राद पर लगाम लगाने का हर संबब परियास कर रही है फिलाल परदेश के लोगों के लिए हेलप लाइन 112 शुरू की जा रही है और अगले तीन महीने में यह पूरी तरह से शुरू हो जाएगी वही पंचकूला में एक मुख्याले भी बनाये जाएगा जहां चार भाशाओं के जानकारों को ऑपरेटर के रूप में बिठाये जाएगा अनिलविज ने कहा कि जल्द ही परदेश सरकार हर पुलिस स्टेशन में दो-दो PCR उपलब्द करवाएंगी जो वारदात पर मात्र 15 मिनट के अंदर पहुन जाएगी और क्या कुछ कहा अनिलविज ने आप खुद सुनिये ने कनौन विवस्ता बिल्कुल कंट्रोल में है थोड़ा सा इजाफा जरूर है उसमें महलाओं के प्रती अपराद का और जो दूसरी जातियां हैं उनके प्रती अपराद का 6,7% का इजाफा है लेकिन बच्चों के प्रती अपराद में 3,5% की कमी भी है और इसको और दुरूस्त करने के लिए हम परियास कर रहे हैं उसके लिए हम डायल 112 को जल्दी अमली जामा पहना रहे हैं और उसके लिए हमने सी डेक से मो यू भी साइन कर लिया है उनके साथ हाड़वेर और सोट फिर वो हमें महिया कराएंगे और उन्होंने मैई जून तक फंक्शनल करने के लिए कहा है से सो तीस हम नई गाड़ियां में खरीज रहे हैं हर थाने पर दो गाड़ियां हम इसी काम के लिए देंगे कि अगर किसी को दिक्कत आए पुलिस की जुरुत पड़े तो पंदरा म कि किसी भी कौने से कोई बात करें तो उसकी बात को समझा जा सके और वहां पर तुरंत जो है फोर्स पहुंचा ही जा सके पर देश को तोड़ने का काम हमेशा कांगरेस नहीं किया है हंदुस्तान का जब जनम हुआ तो उस वकट देश का विवाजन कांगरेस की ही देन है और दस लाख लोग उस वकट मरें 1984 में जो दंगे हुए तीन हजार सिखों का कतल याम हुआ और अब भी जो सी एए को लेकर कांगरेस की चेर परसन सोनिया गांदी और हौल गांदी और प्रिंका गांदी लोगों को सड़कों पर आने के लिए बार बार कह रहे थे तो इनका तो डी एने में है कि देश के विरुद काम करना है और आरेसस सरकार फिर आरेसस देश वक्तों की जमात है